Good evening all of you. You all are welcome to our official YouTube channel Civilstap Himachal. आज के सेशन में हम HPAS CSAT 2022 के जो मोस्ट एक्सपेक्टेड कॉन्सेप्ट्स या फिर क्वेश्चंस, क्वेश्चंस नहीं एक कहना अप्रोप्रिएट वर्ड होगा, उसकी जगह पे हमें कहना चाहिए कि मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। तो आज का सेशन जो रहेगा उसमें आपका सारा फोकस किस पे होना चाहिए कि जो भी क्वेश्चन हम कर रहे हैं उसमें कॉन्सेप्ट क्या यूज किया जा रहा है और उस, अगर उस तरह का क्वेश्चन अगली बार हमें देखने को मिला तो हमें उस क्वेश्चन से कैसे डील करना है। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। First question is he dash a car, और ऑप्शंस हैं आपके is owning, has been owning, owns and owning. ठीक है, ये चार ऑप्शंस हैं। अब ये जो क्वेश्चन उठाया गया है, ये क्वेश्चन आपको उठाया गया है स्टेटिव वर्ब से। ठीक है, ये क्वेश्चन लिया गया है कहां से? स्टेटिव वर्ब से, यानी कि कोई भी ऐसी verb which is related to state of mind, perception, possession, है ना, थिंकिंग, इससे रिलेटेड जब भी हमारी कोई वर्ब्स होती हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे हैव, है ना, फिर own, possess, have, own, possess, इसके साथ है आपकी, अ, जैसे know, love, hate, resemble, seem, belong, contain, है ना, ठीक है, ऐसी कुछ वर्ब्स, ऐसी और भी बहुत सारी वर्ब्स है, तो एक बार आप देख लेंगे कि स्टेट ऑफ माइंड, परसेप्शन या पोजेशन या थिंकिंग से रिलेटेड जो जो भी हमारी वर्ब्स हैं हम उनको कॉन्टिन्यूस फॉर्म में चेंज नहीं करते, क्योंकि जो कॉन्टिन्यूस टेंस है, चाहे वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है, चाहे पास्ट है, चाहे फ्यूचर है, उसका मतलब क्या होता है कि एक एक्शन किसी पॉइंट पर शुरू हुआ, एक्शन चला और किसी पॉइंट पर जाकर खत्म भी होगा, किसी पॉइंट पर जाकर खत्म भी होगा, लेकिन उस पॉइंट पे वो एक्शन खत्म नहीं हुआ। मतलब ये क्या होता है, एक प्रोसेस होता है, एक प्रोसेस होता है जो शुरू और खत्म होता है। ठीक है, लेकिन ये जो वर्ब्स है, जैसे मैंने कहा I have a car, मैंने कहा I have a car, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब ये हो जाएगा कि मेरे पास एक कार है, अब ये कोई प्रोसेस नहीं है, ये पोजीशन है, ठीक है। प्रोसेस ये हो सकता है कि I am driving a car, मतलब आपने ड्राइव करना शुरू किया और ड्राइव करके ये प्रोसेस आपका किसी पॉइंट ऑफ टाइम पर खत्म भी होगा। लेकिन अगर मैं कहूँ कि I am having a car तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये कोई प्रोसेस नहीं है, ये पोजीशन है। क्लियर? तो जो भी ये वर्ब्स हैं इनको हम कॉन्टिन्यूस फॉर्म में चेंज नहीं करते। क्लियर? तो आपको क्या करना है कि इसमें जो कॉन्टिन्यूस वाले ऑप्शन है उनको सबसे पहले काट दो, ये ऑप्शन गलत हो जाएँगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन और है इज ऑनिंग, ये भी क्या है, कॉन्टिन्यूस वाला है, तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ही ऑन्स अ कार। क्या हो जाएगा, ही ऑन्स अ कार, क्योंकि ऑन भी क्या है, ऑन भी एक ऐसी वर्ब है which is related to possession. Clear? जैसे मैंने यहाँ पर लिखा I am having, I am having many friends, I am having many friends. तो यहाँ पर जो have verb है ये किसको शो कर रही है, ये पोजेशन को शो कर रही है, ठीक है। तो have verb जब भी पोजेशन को शो करे तो इसको कॉन्टिन्यूस फॉर्म में आप नहीं लिखेंगे, आपको क्या लिखना पड़ेगा, I have a, I have many friends. लेकिन अगर इसकी जगह पे मैं ऐसे लिख दूँ कि I am having lunch, I am having lunch, तो अब ये सही हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हैव का मतलब जो है वो, अ, पोजेशन नहीं है, यहाँ पे हैव का मतलब है ग्रहण करना, ठीक है, मतलब किसी चीज को खाना, अ, जिसको ईटिंग बोल सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे इसका ये मतलब है। तो जब भी इसका मतलब खाने से रिलेटेड हो, ठीक है, या फिर एंजॉय करने से रिलेटेड हो, जैसे मैं कह दूँ I am having fun, तो यहाँ पर हैविंग का मतलब क्या है कि वहाँ पे पोजेशन की बात नहीं करेंगे, फन कभी किसी के पोजेशन नहीं हो सकता, वहाँ पे हैविंग शो कर रहा है एंजॉय करने को, ठीक है, कि मतलब वो मूवमेंट जो है एंजॉय वो कर रहा है, ठीक है, तो उसको क्या कहा जाएगा, वो भी सही कहा जाएगा। I am having fun वो भी सही कहा जाएगा, और साथ में अगर मैं कहूँ कि I am having lunch, ये भी बिल्कुल सही कहा जाएगा। गलत क्या होगा, I am having a car, I am having many friends, है ना, हाँ, I am having a bag, I am having a scooter, कुछ भी, मतलब पोजेशन से रिलेटेड जब भी have verb को यूज किया जाएगा तो उसको कॉन्टिन्यूस फॉर्म में आप चेंज नहीं करेंगे। क्लियर? तो ये क्वेश्चन I think आपको क्लियर हो गया होगा। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा my uncle dash for Mumbai last Saturday. अब देखिए इस क्वेश्चन को समझने से पहले हम एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि क्या मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। छोटा सा कॉन्सेप्ट क्या हमारा, जैसे मान लीजिए कभी भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज कहाँ किया जाता है। जैसे मान लो ये हमारा एक प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम, ये जो है ये प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम है, और ये जो है ये क्या है, ये पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम है। एक प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम है और एक पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम है। अब प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम और पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम में डिफरेंस क्या होगा, देखो अब जो इस समय है वो प्रेजेंट है, अब इससे पहले जो भी था वो पास्ट है। अब जब भी हम प्रेजेंट से पास्ट में जाएं, जब भी हम प्रेजेंट से पास्ट में जाएं तो फिर हम यूज करते हैं क्या, पास्ट इंडेफिनिट टेंस। इस चीज को आप याद रखेंगे कि जब भी हम प्रेजेंट से पास्ट में जाएं तो फिर हम यूज करते हैं क्या, पास्ट परफेक्ट टेंस। आई बात समझ में? और अगर हम पास्ट से और पास्ट में चले जाएं, पास्ट से और पास्ट में चले जाएं, फिर हम यूज करते हैं क्या, पास्ट परफेक्ट टेंस। अब अ-, मैं बात करूं अगर पास्ट परफेक्ट की, तो पास्ट परफेक्ट का स्ट्रक्चर क्या होता है? इसका स्ट्रक्चर होता है कि subject plus had plus V three plus object, ये पास्ट परफेक्ट का स्ट्रक्चर है। और पास्ट इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर क्या होता है? Subject plus V two plus object, ये पास्ट इंडेफिनिट का स्ट्रक्चर है। क्लियर? तो जब भी हम प्रेजेंट से पास्ट में गए तो पास्ट इंडेफिनिट, और जब हम पास्ट से हम और पास्ट में चले गए, पास्ट से हम और पास्ट में चले गए तो कौन सा टेंस लगेगा? Past perfect. आई बात समझ में? अब अगर मान लो मैं एक यहां पर सेंटेंस लिख दूं, मैंने सेंटेंस लिखा कि we have watched, we have watched this movie, this movie yesterday, we have watched this movie yesterday. अब यहां पर ये जो वर्ड आपको यस्टरडे दिखाई दे रहा है, यस्टरडे का मतलब क्या होता है? यस्टरडे का मतलब होता है कि आज से एक दिन पहले। यही यस्टरडे का मतलब होता है कि आज से एक दिन पहले। तो आज से एक दिन पहले की अगर बात की जाए तो इसका क्या मतलब हुआ कि मैं कहां जा रहा हूं, प्रेजेंट से पास्ट में जा रहा हूं, है ना। मैंने क्या कहा, आज से एक दिन पहले, तो प्रेजेंट से पास्ट में जा रहा हूं। तो जब भी प्रेजेंट से पास्ट में जा रहा हूं तो मुझे टेंस कौन सा यूज करना होगा, पास्ट इंडेफिनिट। और पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है, हैज हैव, उससे पहले कुछ लगेगा नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, I watched this movie yesterday, I watched this movie, या वी जो भी लिखा है, we watched this movie yesterday. आई बात समझ में? तो जब भी आपको ये वर्ड्स दिखाई दे, यस्टरडे, ठीक है, ago, previous day, yes, uh, previous day, last day, previous day, last day, last month, ठीक है, लास्ट ईयर, etcetera. ठीक है, तो ये सारे ही वर्ड क्या रेफरेंस देते हैं? ये सारे ही वर्ड रेफरेंस देते हैं कौन सी? ये सारे वर्ड रेफरेंस देते हैं कि आज से, मतलब आज से पहले। अब कितना पहले? जैसे मान लो मैंने यहाँ पर लिखा कि लास्ट सैटरडे, मतलब आज से जो पिछला सैटरडे गया है उसकी बात की जा रही है। ठीक है, या फिर मैं कह दूँ कि we met him, we met him one month ago, one month ago. ठीक है, तो वन मंथ अगो का मतलब क्या हुआ? वन मंथ अगो का मतलब हुआ कि आज से एक महीना पहले। ठीक है, तो ये सारे वर्ड किसके रेफरेंस देते हैं? ये सारे ही प्रेजेंट टू पास्ट जाते हैं। तो प्रेजेंट टू पास्ट जाते हैं, तो इनके साथ आप क्या करा करो, इन सभी वर्ड्स के साथ आप क्या यूज करा करो, यूज पास्ट इंडेफिनिट टेंस। क्या यूज करना है आपको? पास्ट इंडेफिनिट टेंस। ठीक है, आ रही बात समझ में? क्या यूज करना है आपको? Past indefinite tense. अगर आपको पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज करना है तो फिर पास्ट इंडेफिनिट टेंस का स्ट्रक्चर करता है कि सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है। अगर मैं इसमें देखूं ये प्रेजेंट परफेक्ट गलत हो जाएगा ऑप्शन, ये पैसिव वॉइस है प्रेजेंट परफेक्ट का, नन ऑफ द अबव नहीं, लेफ्ट जो है इसका वो सही ऑप्शन होगा। My uncle left for Mumbai last Saturday. हो सकता है आप ऐसे बहुत से स्टूडेंट हैं आंसर इसका सही दे दिया हो क्वेश्चन देखते ही, लेकिन मैंने क्या कहा है कि आंसर सही करना हमारा मोटिव नहीं है। हमारा मोटिव है कि इन क्वेश्चन से हम क्या-क्या कॉन्सेप्ट सीख पाएँगे, इन क्वेश्चन से हमें कौन-कौन से कॉन्सेप्ट जो है वो, आ, हमारी पकड़ में आ जाएँगे। यहाँ पर देखिए, यहीं से कॉन्सेप्ट मैं आपको और समझा देता हूँ इसी सेंटेंस में। जैसे मैंने कहा कि दूसरा सेंटेंस मैंने लिखा, मैंने कहा कि he told me her name after she left. ये मैंने सेंटेंस दिया आपको, ठीक है, कि he told me her name after she left. अगर मैं कहूँ कि इस सेंटेंस को ग्रामेटिकली सही करो, ये गलत सेंटेंस है और इसको आपने सही करना है, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको ये सिचुएशन समझनी होगी। उसने कहा कि he told me her name after she left, मतलब पहले वो निकल गई, पहले वो निकल गई, उसके बाद उसने क्या बताया, उसके बारे में बताया। तो दोनों में से पहले एक्शन कौन सा होगा कि पहले वो निकली, उसके बाद उसने इसके बारे में बताया, ठीक है। तो ये पास्ट के दो एक्शन हो गए। तो पास्ट के जब भी दो एक्शन है तो ये बनेंगे ना, पास्ट में पहला एक्शन कौन सा होगा, ये, फिर कौन सा होगा, ये होगा, ठीक है। तो जो फर्स्ट एक्शन है उसको पास्ट परफेक्ट में लिखा करो, सेकंड को लिखा करो पास्ट इंडेफिनिट में। तो क्या होगा, he told me her name after she had left, she had left, ये इसका राइट आंसर होगा। He told me his name after she had left, ठीक है। तो इसी से हमने एक कॉन्सेप्ट और सीख लिया कि जब भी पास्ट के दो एक्शन हो तो दोनों में से जो पहला एक्शन होगा उसको पास्ट परफेक्ट में लिख दिया करो, और जो उसके बाद हुआ एक्शन होगा उसको पास्ट इंडेफिनिट में लिख दिया करो। क्लियर जी इतनी बात? कोई डाउट इस बात में किसी स्टूडेंट को नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाया जा रहा है। नेक्स्ट देखो, सिलेंडर मीन, ठीक है, ये वोकेबलरी का पार्ट है, वोकेबलरी के क्वेश्चन हम बाद में करेंगे, अभी कॉन्सेप्ट हम जो है उनको समझ लेते हैं कि कॉन्सेप्ट क्या है हमारे, ठीक है। ये भी वोकेबलरी का पार्ट है, हॉब्सन चॉइस, ठीक है, इसको भी एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पर ये भी वोकेबलरी का ही पार्ट है, the GM of the company dash the manager service. Next देखते हैं, हाँ ये है हमारा कॉन्सेप्ट जो हमें डिस्कस करना है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट जो है हमारा क्या है, इसमें हमें देखने को मिल रहा है क्या कि never dash met any girl so beautiful. अब इन्होंने आपके पास ऑप्शन दे रही है have I, I have, I had, did I. इन चारों में से आपको एक कोई ऑप्शन चूज करना है। तो इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं, इस कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, उसके बाद जो है इसको हम आसानी से कर भी पाएँगे। क्लियर? तो क्वेश्चन क्या है आपका कि आपको इसके लिए सबसे पहले क्या समझनी होगी कि इन्वर्जन किसको कहा जाता है, ठीक है। इन्वर्जन का मतलब होता है कि कोई भी एक ऐसा सीक्वेंस, जैसे मान लीजिए मैं, अ, अगर हम चलते हैं तो हम सीधे चलते हैं ऐसे, इस तरफ को हम ऐसे करके चलते हैं, ठीक है। लेकिन हम अगर इस तरफ को मुझे जाना है और मैं इसको ऐसे चलने लग जाऊँ तो ये मैं इन्वर्जन यूज कर रहा हूं, मतलब इन्वर्टेड। तो इनवर्स का मतलब यहां पर समझ लो, इन्वर्जन जो है वो कहां से बना, वो बना आपका इनवर्स से, ठीक है। अब इनवर्स का मतलब क्या हुआ, इनवर्स का मतलब होता है इनसाइड आउट, इनसाइड आउट या फिर अपसाइड डाउन, इनसाइड आउट या फिर अपसाइड डाउन, ये इसका मतलब होता है, ठीक है, किसका, इनवर्स का। तो इन्वर्जन का मतलब क्या हुआ कि जब भी हम उल्टा सीक्वेंस करें। अब आपकी एक चीज याद रखनी है कि जब भी कोई सेंटेंस आपका एडवर्ब से शुरू हो, इस चीज को आप हमेशा के लिए ध्यान में रखेंगे कि जब भी कोई सेंटेंस आपका किससे शुरू हो रहा होगा, एडवर्ब से शुरू हो रहा होगा, जब भी कोई सेंटेंस, ठीक है, एडवर्ब से जब भी कोई सेंटेंस आपका शुरू हो रहा होगा, ठीक है, तो आप क्या करोगे, उस सेंटेंस को इन्वर्टेड फॉर्म में लिखोगे, मतलब उसके बाद आप वर्ब लिखोगे और फिर क्या लिखोगे, फिर सब्जेक्ट लिखोगे। आई बात समझ में, ठीक है। अब जो इन्वर्जन है वो भी दो तरह की होती है, आपको ये चीज भी याद रखनी है कि जो इन्वर्जन है वो भी दो तरह की होगी, ठीक है। दो तरह की कैसे होगी, एक होगी आपकी क्या, पार्शियल इन्वर्जन, क्या होगी, पार्शियल इन्वर्जन, क्लियर। और दूसरी क्या होगी हमारी, एक है पार्शियल इन्वर्जन और इसी के साथ जो दूसरी इन्वर्जन है वो क्या है हमारी, कंप्लीट इन्वर्जन।
अब पार्शियल इन्वर्जन और कंप्लीट इन्वर्जन में डिफरेंस क्या है ये आपको समझना है कि पार्शियल इन्वर्जन क्या है और कंप्लीट इन्वर्जन क्या है। तो इसको ऐसे समझिए कि जो पार्शियल इन्वर्जन का मतलब होता है कि हेल्पिंग वर्ब पहले आएगी, फिर क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा और फिर क्या आएगी, मेन वर्ब आएगी। ठीक है, पार्शियल इन्वर्जन का जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से कि पहले हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब। क्लियर। और कंप्लीट इन्वर्जन का मतलब क्या होगा कि मेन वर्ब ही सब्जेक्ट से पहले लिख दी जाएगी, मेन वर्ब ही सब्जेक्ट से पहले लिख दी जाएगी। आई बात समझ में? तो पार्शियल इन्वर्जन और मेन इन्वर्जन में ये डिफरेंस होता है। अब आपको एक चीज याद रखनी है कि जब भी क्या होगा, आपका सेंटेंस जो है वो एक नेगेटिव एडवर्ब से शुरू हो रहा है। नेगेटिव एडवर्ब का मतलब क्या हुआ, जैसे हार्डली से शुरू हो रहा है, ठीक है, फिर स्कार्सली से शुरू हो रहा है, बेयरली से शुरू हो रहा है, नेवर से शुरू हो रहा है, सेल्डम से शुरू हो रहा है, नॉट से शुरू हो रहा है। ठीक है, तो ये कुछ क्या है आपके नेगेटिव एडवर्ब्स है। अगर सेंटेंस इनसे शुरू हो रहा है ना, तो फिर आपको क्या करना है, आपको पार्शियल इन्वर्जन का यूज करना है। क्या करना है आपको, पार्शियल इन्वर्जन का यूज करना है। और पार्शियल इन्वर्जन जो है वो क्या होगी आपकी, पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर मेन वर्ब आएगी, सॉरी हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर क्या होगा, पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर सब्जेक्ट आएगा और फिर मेन वर्ब आएगी। यानी कि इसका राइट आंसर क्या होगा, मुझे फटाफट से एक बार बता देंगे आप कि इसका राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से मुझे एक बार बता दें इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिए अब यहाँ पर जो है मेट जो है ये मेन वर्ब है, मेट जो है ये क्या है, मेन वर्ब है। मेन वर्ब से पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट आपको एक यहाँ देखने को मिल रहा है, ठीक है, और एक यहाँ देखने को मिल रहा है। तो <coughs> यहाँ सब्जेक्ट से पहले डिड जो है वो एक हेल्पिंग वर्ब है, और इस वाले सब्जेक्ट में जो have, have है जो वो भी एक हेल्पिंग वर्ब है। अब ये दोनों स्ट्रक्चर तो सही है, लेकिन अब हमें एक चीज याद रखनी है कि जब भी ऐसा हो, जैसे मैंने कहा आ, कि आज से पहले है ना, वो क्या कहना चाह रहा है कि आज से पहले मैंने इतनी खूबसूरत लड़की नहीं देखी, ठीक है। तो यहाँ पर दो, दो, दो स्ट्रक्चर जो है ना, दो स्ट्रक्चर जो है, ठीक है। अगर मान लो वो कह रहा है कि never dash met any girl so beautiful, कि आज तक मैं इतनी खूबसूरत लड़की को मिला ही नहीं, इतनी खूबसूरत लड़की से मिला ही नहीं, ठीक है। तो अगर मैं इसको ऐसे लिखता हूँ never have I met any girl so beautiful, तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हो जाएगा, देखिए अब यहाँ से जो है ना कॉन्सेप्ट समझने की बात क्या है कि वो मान लो किसी एक लड़की को मिला, ये इसको मान लेते हैं हम क्या लड़की, ठीक है, इसके बाल भी बना लेते हैं यहाँ पर, ये किसी एक लड़की से मिला और ये लड़की बहुत ब्यूटीफुल है, इस लड़की से मिला, ये लड़की बहुत ब्यूटीफुल है। अब लड़का इसको देखकर बड़ा ही हैरान हो रहा है कि यार मतलब इतनी सुंदर लड़की तो मैंने देखी नहीं कभी, कब, आज से पहले, लेकिन अभी तो देख ली ना, आज से पहले नहीं देखी लेकिन अभी तो देख ली, ठीक है। तो ये क्या एक नेगेटिव कंप्लीशन है अभी तक की, टिल now, कि किस, किसी पॉइंट ऑफ टाइम से, मतलब जब से उसको होश आया तब से लेकर अब तक उसने इतनी सुंदर लड़की नहीं देखी, लेकिन आज तो देख ली है, तो अभी तक की नेगेटिव कंप्लीशन थी, लेकिन अभी उसने उसको देख लिया, ठीक है। तो ये जो रिजल्ट शो कर रहा है पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम से लेकर अब तक का रिजल्ट शो कर रहा है। तो जब भी पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम से लेकर अब तक के रिजल्ट की बात हो तो फिर उसके लिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज किया जाता है। और इसका राइट आंसर क्या होगा, never have I met a girl so beautiful, ठीक है। सो ब्यूटीफुल मतलब इतनी खूबसूरत, कि सामने एक खूबसूरत लड़की उसको देख के ये बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से एक कॉन्सेप्ट हमें समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ से, जैसे अगर मैं आपको एक क्वेश्चन दे दूँ, यहाँ पर मैंने कहा hardly he had arrived, hardly he had arrived when the lights went off, hardly he had arrived when the lights went off, ठीक है, ये सेंटेंस है, hardly he had arrived when the lights went off, clear. तो अब हार्डली से शुरू हो रहा है सेंटेंस, तो हमें क्या करना है, पार्शियल इन्वर्जन का यूज करना है। तो ये जो लिखा हुआ सेंटेंस ये गलत लिखा गया, हमें क्या करना है, hardly had he arrived, hardly had he arrived, ठीक है। तो इस तरह से आपको और क्वेश्चन भी मिल सकते हैं। तो आप एक चीज याद रखेंगे कि हार्डली हो गया, स्कार्सली हो गया, बेरली हो गया, नेवर हो गया, सेल्डम हो गया। अच्छा, नो सूनर भी एक इसमें ऐड कर लेना, एक नो सूनर वर्ड भी होता है, नो सूनर से भी शुरू होने वाले वर्ड इन्वर्जन में लिखे जाते हैं, इन्वर्टेड फॉर्म में लिखे जाते हैं। आ रही है जी बात समझ में सबको? चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। Next question is find the grammatical error in the following sentence, ठीक है। The results of the survey were fairly disappointing, इसका क्या आंसर होना चाहिए? The results of the survey were fairly disappointing. तो इसको ऐसे समझो कि <clears throat> इसको ऐसे समझो कि ना यहाँ पर दो आपके वर्ड होते हैं, ठीक है। एक वर्ड होता है फेयरली और एक होता है क्या, रेदर। इन दोनों वर्ड्स पे भी बहुत बार हमें क्वेश्चन देखने को मिलता है, एक फेयरली और एक रेदर। अब इनके डिफरेंस को अगर आप समझ लो तो ये क्वेश्चन यहाँ से अगर कभी बनेगा तो आपके लिए आसान हो जाएगा। अगर आप इसके डिफरेंस को समझ लोगे तो क्वेश्चन काफी आसान हो जाते हैं, ठीक है। अब मैं सिंपल से तरीके से बता देता हूँ कि फेयरली वहाँ यूज किया जाता है जहाँ पे थिंग्स क्या है, एग्रीएबल है, एग्रीएबल है, एग्रीएबल है, ठीक है। और जहाँ पे थिंग्स क्या है, not agreeable है, वहाँ पे आपको क्या करना है, रेदर यूज करना है। जैसे मान लो मैंने कहा he got rejected as he was dash tall, ये मैंने सेंटेंस लिखा, ठीक है, कि he got rejected as he was dash tall. अब यहाँ पर उसने क्या कहा कि उसको रिजेक्ट कर दिया क्योंकि जो उसकी हाइट थी वो अग्रीएबल नहीं थी, कि जितने इतना लंबा इंसान नहीं उन्हें नहीं चाहिए था, ठीक है। तो ये not agreeable हो गया, अगर ये not agreeable हो गया तो ये रेदर लिख देंगे, क्या लिख देंगे इसको, रेदर लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं क्वेश्चन दूसरा बनाऊँ तो दूसरा क्वेश्चन क्या बन रहा है कि he is dash educated, he is dash educated. आई बात समझ में? अगर he is dash educated मैंने लिख दिया तो एजुकेटेड होना क्या है, अग्रीएबल है, तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, फेयरली, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं दिखाई दे रहा कि उसकी एजुकेशन की वजह से उसको कोई नुकसान पहुँचा हो जो अग्रीएबल ना हो। तो जब भी अग्रीएबल हो तो फिर आप फेयरली लिखा करो, not agreeable हो तो फिर क्या लिखा करो आप, मतलब नेगेटिव के साथ, अ, आप, अ, रेदर लिखा करो, पॉजिटिव के साथ आप फेयरली लिखा करो। अब वो यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है कि the result of the survey, the result of the survey were fairly disappointing. अब डिसअपॉइंटिंग तो नेगेटिव वर्ड है ना, ठीक है, तो यहाँ पर फेयरली नहीं, फिर हमें क्या लिखना है, रेदर डिसअपॉइंटिंग। क्या लिखना है हमें, rather disappointing. The results of the survey were rather disappointing, ये हमारा राइट आंसर होगा। क्लियर जी बात, ये आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या है हमारा next question. He seldom dash goes to meet his parents, he seldom dash goes to meet his parents. Options क्या हैं आपके, और ever, if ever, if never और नेवर। अब आपको एक चीज याद रखनी है, ठीक है, कि कुछ फ्रेजेस होते हैं जैसे सेल्डम है, ठीक है, सेल्डम के साथ दो वर्ड यूज किए जाते हैं, एवर और नेवर, ये दो वर्ड यूज किए जाते हैं सेल्डम के साथ, एवर एंड नेवर, ये दो वर्ड्स यूज किए जाते हैं, ठीक है। अब आपको एक चीज यहाँ पर याद रखनी है कि सेल्डम के बाद, अगर कंजंक्शन यूज की जाए और, इस चीज को याद रखना, ठीक है, इसको मैं दूसरे ही उससे लिख देता हूं। सेल्डम के बाद अगर कंजंक्शन यूज की जाए और, और, ठीक है, या फिर सेल्डम के बाद कंजंक्शन यूज की जाए इफ, तो दोनों बातों में फर्क आ जाता है। सेल्डम के बाद अगर कंजंक्शन यूज की जाए और या की जाए इफ, तो दोनों बातों में फर्क आ जाता है। अब ये जो कंजंक्शन है, ये कंजंक्शन है आपकी कोऑर्डिनेट कंजंक्शन, ठीक है, fan boys, for and nor but और येट सो, ये हमारी फैन बॉयज कंजंक्शन होती हैं और ये फैन बॉयज जो कंजंक्शन है इनको कहा जाता है कोऑर्डिनेट कंजंक्शन। अब कोऑर्डिनेट कंजंक्शन का काम क्या होता है, ये सेम स्ट्रक्चर्स को ज्वाइन करती है, मतलब सेम रैंक ऑफ स्ट्रक्चर्स को ये कनेक्ट करती है, ज्वाइन करती है। अब सेल्डम जो है, सेल्डम एक आपका क्या है, नेगेटिव वर्ड है। सेल्डम जो है एक नेगेटिव वर्ड है जिसका मतलब होता है not often. क्या मतलब होता है इसका, not often. Seldom जो है एक नेगेटिव वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है, not often. आ रही बात समझ? हम्म। तो सेल्डम और ये क्या बन गया, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन जो सेम स्ट्रक्चर को ज्वाइन करेगा। अब ये भी नेगेटिव वर्ड है और ये पॉजिटिव वर्ड है। अगर ये नेगेटिव है, कंजंक्शन कोऑर्डिनेट है, तो उसके बाद भी क्या आना चाहिए, नेगेटिव वर्ड, तो क्या लिखेंगे, नेवर, ठीक है। अब ये जो कंजंक्शन होती है ये होती है सबऑर्डिनेट कंजंक्शन। सबऑर्डिनेट कंजंक्शन का काम होता है कि डिफरेंट रैंक ऑफ स्ट्रक्चर्स को कनेक्ट कर देना या ज्वाइन कर देना, ठीक है, मतलब डिफरेंट रैंक ऑफ स्ट्रक्चर्स को ये ज्वाइन करती है। तो सेल्डम जो है ये नेगेटिव वर्ड, तो इफ लिख दिया तो इसके बाद क्या आना चाहिए, एवर, ठीक है। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या आता है, इन दोनों में डिफरेंस ये आता है कि जो सेल्डम और नेवर है ये क्या करता है, conveys negative meaning, conveys negative meaning, ठीक है। जो सेल्डम और नेवर है ये नेगेटिव मीनिंग कन्वे करता है, और सेल्डम if ever जो है ये पॉजिटिव मीनिंग कन्वे करता है, कन्वेज पॉजिटिव मीनिंग। आई बात समझ में? अब वो कह रहा है यहाँ पे seldom if ever goes to meet his parents, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज क्या याद रखनी है कि यहाँ पर ना दो पॉसिबिलिटीज बनती है हमारी। जैसे अगर मैं ऐसे कह दूं कि सेल्डम, अच्छा एवर वाले, अ, कहाँ चले गए, और एवर और never, if never if ever. अच्छा अब यहाँ पर ना आप एक चीज समझे कि यहाँ पर ना हमारे दो ऑप्शन बन सकते हैं। जैसे मैंने कहा सेल्डम if ever या if never.
अच्छा ये दोनों ऑप्शन तो खत्म हो जाएंगे क्योंकि नेवर है तो इफ वाला ऑप्शन खत्म हो गया, ठीक है, और और है तो नेवर वाला ऑप्शन खत्म हो गया। हमारे पास दो ऑप्शन क्या बचे, और एवर, if, sorry, ओहो गलत हो गया, एक मिनट। हमारे पास दो ऑप्शन क्या बचेंगे कि और नेवर और if ever, और नेवर और if ever, ये दो ऑप्शन हमारे पास बच जाएंगे, ठीक है। If ever और एवर तो हो ही नहीं सकता क्योंकि कोऑर्डिनेट कंजंक्शन इसके बाद एवर नहीं आ सकता, ठीक है। If never नहीं हो सकता क्योंकि नेवर जो है, इफ जो है सबऑर्डिनेट कंजंक्शन है, तो या तो if ever या और नेवर। अब इन दोनों में से आप कोई भी वर्ड यूज कर सकते हो। अच्छा, एग्जाम में आपको ऐसा नहीं होगा, एग्जाम में आपको जो ऑप्शन दिखाई देगा दोनों में से एक ही ऑप्शन होगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे कह दूं ही सेल्डम और never goes to meet his parents, इसका मतलब वो नहीं जाता। और अगर मैं कहूं कि ही सेल्डम और ever, he seldom if ever goes to meet his parents, मतलब वो जाता है कई बार अपने पेरेंट्स को मिलने, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी आप ऑप्शन लगा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन क्वेश्चन आपको एग्जाम में कैसा देखने को मिल सकता है, जैसे मैंने कहा, अ, being the only child, being the only child of his parents, of his parents, he was seldom if ever punished by his parents. ठीक है, being the only child he was, he was seldom if ever punished by his parents. अब वो क्या कह रहे हैं कि वो उनका एक ही लौता बेटा है, इस वजह से उसको पनिश किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर पनिश नहीं किया जाएगा तो फिर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा being the only child of his parents he was seldom if ever, ठीक है। तो if ever नहीं हो जाएगा, he was seldom और नेवर, क्योंकि वो इकलौता ही बच्चा है तो उसको थोड़ी पिटेंगे, ठीक है। तो ऐसे जो है वो रेफरेंस आप दे सकते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को समझें ध्यान से कि ये क्या क्वेश्चन है और <clears throat> ऐसे क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में <clears throat> पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, find the grammatical error in the following sentence. अब वो यहां पर उन्होंने लिखा है कि tea grows in both Assam and Shillong. अब यहां पे एक चीज समझिए, यहां पे ना आपको एक चीज समझनी है कि एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का कॉन्सेप्ट। एक्टिव वॉइस किसे कहा जाता है और पैसिव वॉइस किसे कहा जाता है।
एक्टिव वॉइस किसे कहा जाता है और पैसिव वॉइस किसे कहा जाता है। अब जो एक्टिव वॉइस है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है subject is the doer, subject is the doer, उसको कहा जाता है एक्टिव वॉइस। और पैसिव वॉइस का मतलब क्या हो जाएगा कि subject is not the doer, is not the doer, ठीक है। इस ये डूअर नहीं होता, इट इज एक्टेड अपॉन, इस पे एक्ट किया जाता है, इट इज एक्टेड अपॉन। आई बात समझ में? अब यहाँ पर एक बात देखिए, अब उसने लिखा कि ये जो टी है ये क्या है, यहाँ पर सब्जेक्ट है। टी जो है ये क्या है, सब्जेक्ट है। अरे ये क्या है, ये है सब्जेक्ट, ठीक है, और ये क्या है, वर्ब है, यानी कि एक्शन होगा। अब जो इसको थोड़ा सा यहाँ पर लिख के समझाता हूं मैं, Tea grows both in Assam and Ceylon, ठीक है, ठीक है, ये दो हमने लिख दिए। अब यहाँ पर जो टी है वो है सब्जेक्ट, ध्यान से सुनिएगा इस कॉन्सेप्ट को। टी जो है वो क्या है, सब्जेक्ट है, और ग्रोज जो है ये क्या है, ये वर्ब है, यानी कि एक्शन है। अब इस एक्शन को ग्रो करने वाला कौन है, टी। टी कुछ ग्रो कर रहा है क्या? टी तो कुछ नहीं ग्रो कर रहा है ना, यानी कि subject is not the doer. अगर सब्जेक्ट डूअर नहीं है तो फिर इसको आप ऐसे नहीं लिख सकते, आपको इसको पैसिव वॉइस में लिखना होगा, ठीक है। तो आप इसको पैसिव वॉइस में कैसे लिखोगे, जब पैसिव वॉइस में जाएंगे तो वर्ब की थर्ड फॉर्म बनेगी पहली बात, तो क्या हो जाएगा, ग्रोन, ठीक है, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म बन जाएगी, और इससे पहले एक हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, अगर प्रेजेंट है तो इज, तो tea is grown in both Assam and Ceylon, ये इसका राइट आंसर, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में रखें आप एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस के कॉन्सेप्ट को, कि एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस जो है यहां से कई बार कॉन्सेप्ट इनडायरेक्टली भी पूछ लिए जाते हैं, जैसे इस सेंटेंस में पूछ लिया गया, ठीक है। जैसे मैं ऐसे कहूं the student, the student taught by the teacher, the student taught by the teacher. अब यहां पर जो सब्जेक्ट है वो क्या है, the student, ये सब्जेक्ट है, है ना। The student जो है ये क्या है आपका, ये सब्जेक्ट है। आपका एक्शन क्या हो रहा है, टॉट, ये क्या है, वर्ब, ये एक्शन है। अब इस एक्शन को पढ़ा जो रहा है वो क्या स्टूडेंट पढ़ा रहा है? नहीं जी, स्टूडेंट थोड़ी पढ़ा रहा है, स्टूडेंट को पढ़ाया जा रहा है, यानी कि subject is not the doer, it is acted upon. जो सब्जेक्ट है ये एक्टेड अपॉन है, ये डूअर नहीं है, क्लियर। तो अगर ये डूअर नहीं है तो आपको एक बात यहां पर क्या समझ लेनी है कि इसको पैसिव वॉइस में लिखेंगे, और पैसिव वॉइस में लिखेंगे तो पास्ट इंडेफिनिट के पैसिव वॉइस में वॉज आ जाएगा। The student was taught by the teacher, ये इसका राइट आंसर होगा। क्लियर? तो एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस तो वैसे भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं अपने सेशन में काफी बार आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूं, तो आपकी समझ भी आ रही होगी बात क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। Next is find the grammatical error in the following sentence. The painting of natural sceneries are selling like hot cakes. तो यहाँ पर एक चीज आप याद रखेंगे, नाउन से ये क्वेश्चन लिया गया है और यहाँ पर जो सीनरीज वर्ड लिखा हुआ है गलत है, कि सीनरीज जो है कभी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखा जाता, हमें क्या लिखना होता है, सीनरी। क्लियर? जैसे सीनरी हो गया, लगेज हो गया, लगेज, बैगेज, सीनरी, लगेज, बैगेज और स्टेशनरी, ज्वेलरी, ज्वेलरी, और ज्वेलरी के बाद हमारा आ जाएगा क्या, ब्रेड, ठीक है, एटसेट्रा। ठीक है, scenery, luggage, baggage, stationery, jewellery, bread, ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड है, इनको आप कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखते, ये ऐसे नाउन की फॉर्म्स हैं जो हमेशा ही सिंगुलर रहती हैं। क्लियर? तो इस करके हम यहाँ पर क्या कर देंगे, the paintings of natural scenery are selling like hot cakes. चलिए, तो, अ, हमारे जो, अ, इसके कैबलरी के क्वेश्चन रह गए थे, ठीक है, तो वो उसमें देख लेते हैं। ये क्वेश्चन है हमारा क्या, स्लेंडर मीन्स। तो स्लेंडर का मतलब होता है कि कोई भी ऐसी चीज, ठीक है, जो बहुत पतली है, थिन है, ठीक है, बट इन अट्रैक्टिव है, ठीक है, मतलब थिन है लेकिन वो बहुत अट्रैक्टिव है, that is called slender. तो इसके लिए जो <coughs> ऑप्शन आ सकता है वो स्लिम आपका राइट ऑप्शन आ सकता है, ठीक है, इसका synonym. Next is Hobson's choice. Hobson's choice जो है, ठीक है, इसका मतलब होता है कोई भी फ्री चॉइस, यानी कि नो चॉइस एट ऑल, इसका मतलब होता है no choice at all, Hobson's choice का। अब ये जो ईडियम है ये कैसे बनी, ये एक ऐसे बनी है ईडियम कि हॉब्सन जो था, ठीक है, वो एक ऐसा इंसान था जो क्या करता था, घोड़ों पर सामान डिलीवरी करने का काम करता था, लेकिन जब भी बारिश का समय होता था तो उसके जो घोड़े होते थे वो फ्री रह जाते थे, ठीक है, फ्री इन द सेंस कि उनके पास कुछ करने के लिए नहीं होता था। तो उसने दिमाग लगाया कि यार इनका फायदा बारिश में भी कैसे उठाया जा सकता है। उसने कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स को कहा कि अगर आप लोग चाहें तो आर्ली बेसिस पर मेरे घोड़ों को ले जाकर इन पे आप घुड़सवारी कर सकते हैं और इसका मजा ले सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो अब होता क्या था कि जब भी कोई स्टूडेंट आता था घोड़ा लेने उसके पास, तो वो क्या देखता था कि जो सबसे अच्छा घोड़ा है वो कौन सा है। तो जो सबसे अच्छा घोड़ा था बार बार नंबर उसी का लगता था, बाकी घोड़े वैसे रह जाते थे। जो उसका सबसे अच्छा घोड़ा होता था तो वो इतना काम कर करके वो उसकी एफिशिएंसी भी कम हो जाती थी।
तो उसने देखा कि ऐसे तो एक ही घोड़े का नंबर लगता रहेगा बार बार, और जो मेरा बेस्ट हॉर्स है ये क्या हो जाएगा, ये इनएफिशिएंट हो जाएगा। तो वहां पर उसने क्या समझा कि देखिए ऐसा करते हैं, उसने क्या करा कि ऐसा करते हैं कि हम एक ऐसी चॉइस बना देते हैं कि जिसमें उसके पास, अ, जो, अ, उसका कस्टमर है उसके पास कोई चॉइस ही ना रहे। उसने क्या करा, उसने कहा कि जब आपको घोड़ा चाहिए होगा तो आप अंदर जाकर घोड़ा चूज नहीं करेंगे, ठीक है, हम सिर्फ दरवाजा खोलेंगे और जो घोड़ा सबसे पहले बाहर आ गया वही आपको लेना होगा, वो आपके पास फिर कोई चॉइस नहीं है, जो बाहर आ गया वही आपको घोड़ा वहां पर लेना होगा अपनी राइड के लिए। तो उसने कहा कि यार ठीक है। तो अब यहाँ पर सिचुएशन क्या बन गई कि जो घोड़ा मान लीजिए बहुत कमजोर घोड़ा बाहर आ गया तो वो भी इसको लेना ही पड़ेगा, वो भी इसको लेना ही पड़ेगा, बहुत अच्छा गया तो वो भी है, मतलब अब उसके पास कोई चॉइस नहीं थी, लक पे डिपेंड थी सारी बात, ठीक है। तो हॉब्सन चॉइस जो है वो यहीं से ईडियम आपकी डिराइव हुई कि हॉब्सन चॉइस का मतलब क्या हो गया कि देयर इज नो चॉइस, कि तुम्हारे पास चॉइस ही नहीं है, जो है आपको वही एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो वहां से ये ईडियम डिराइव हुई हॉब्सन चॉइस। और, अ, लास्ट ये जो इसके बाद जो हमने वोकेबलरी का क्वेश्चन लिखा हुआ ये मैंने अपने लास्ट सेशन में भी डिस्कस किए थे आप लोगों के साथ, तो आप लोगों को आंसर इसका ऑलरेडी पता होगा कि इसका आंसर क्या होगा, डिस्पेंस्ड विद, ठीक है। मतलब जब हम किसी की कोई चीज नहीं चाहते या रिस्ट्रिक्शन चाहते किसी चीज में तो उसके लिए डिस्पेंस्ड विद का यूज किया जाता है, क्लियर। तो ये मैंने अपने लास्ट वीडियो में भी क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो इसको दोबारा से इस पीडीएफ में डाला गया। तो, आ, ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस जो बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे और इनके साथ साथ हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स भी डिस्कस किए हैं। और, अ, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारा कोर्स भी बाय कर सकते हैं सी सेट का, बड़े ही नॉमिनल प्राइस पर है। और इसके लिए, इसके रिगार्डिंग अगर आप हमारी डेमोज वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारी डेमोज वीडियोस भी दे सकते हैं, इस नंबर पर कॉल करके आप डेमो वीडियो, अ, देख सकते हैं हमारी। और अगर, अ, और अच्छा, ये जो डेमो वीडियोस है ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगे, इसके लिए आपके कोई चार्जेस नहीं रहेंगे। लेकिन जो आपका कोर्स है सी सेट का उसके लिए आपके 3000 चार्जेस रहेंगे, जो कि मुझे लगता है कि बड़े नॉमिनल चार्जेस हैं। अगर आप बाय करना चाहते हैं, आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इन कॉन्सेप्ट्स को हम और डिटेल में समझें और इनसे रिलेटेड और कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, मतलब आप अपनी तैयारी बहुत अच्छे लेवल पे करना चाहते हो, तो आप जल्दी से जल्दी हमारे साथ जुड़िए। और नहीं भी जुड़ना चाहते तो इन सेशंस को जरूर देखते रहिए, क्योंकि इनसे भी आपको काफी हेल्प मिलेगी। क्लियर? तो मिलते हैं अपने अगले सेशन में। Thank you so much, good night, bye.